Welcome guys to web3Mantra. तो कैसे हैं यार आप लोग? तो यार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं solidity mappings की, ठीक है। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ solidity mapping क्या होती है। तो यार solidity mapping हमारी जो है की वैल्यू पेयर्स होल्ड करते हैं हमारे, ठीक है। एज जैसे कि हमारे जावास्क्रिप्ट में ऑब्जेक्ट में की वैल्यू पेयर्स रहते हैं, वैसे ही हमारे solidity में mapping होती है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है की वैल्यू पेयर्स। तो आपको बेसिकली सिंटैक्टिकली कैसे करना होता है, आपको लिखना होता है mapping, उसके बाद ब्रैकेट्स लगाने होते हैं। पहले जो की होगा उसका टाइप आपको डिफाइन करना है, फिर वैल्यू का टाइप डिफाइन करना है इक्वल टू और ग्रेटर देन का साइन करके। उसके बाद आपको उसे वेरिएबल का नाम दे देना है, mapping का नाम दे देना है बेसिकली, ठीक है। उसके बाद देखो कंसिडरेशन यहाँ पे देखो, mapping can only have type of storage, ठीक है, और जनरली वो स्टेट वेरिएबल में ही यूज़ होती है mapping, ठीक है। यहाँ पे देखो एक छोटा सा एग्जांपल दिया है, तो बेसिकली मैं इसी एग्जांपल से आपको समझाता हूँ mapping हमारी क्या होती है, ठीक है। तो चलते हैं, आप एक बार इसको देख लो, मैं यही चीज़ बताने वाला हूँ आपको, ठीक है। तो आते हैं अपनी रीमिक्स आईडीई में और यहाँ क्या करते हैं, mapping अपनी डिफाइन करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ mapping. एक काम करते हैं, तो एड्रेस टाइप मैंने आपको बताया था, एक काम करते हैं जो हमारी की है वहाँ पे हम एड्रेस रखेंगे और जो हमारी वैल्यू होगी उसमें हम यूनिट रखेंगे। इसे मैं पब्लिक दे देता हूँ कीवर्ड और इसका नाम रख देते हैं बैलेंसेस, ठीक है। बेसिकली इसमें हम बैलेंस चेक करेंगे किसी भी एड्रेस का, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अब एक फंक्शन डिफाइन करते हैं। फंक्शन मैं करता हूँ सेट बैलेंस, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो अनसाइंड इंटीजर जो होगा, अनसाइंड इंटीजर हम करा रहे हैं एज अ पैरामीटर में पास, तो उसको यूज़र को आर्ग्यूमेंट में पास करना पड़ेगा इस चीज़ को, ठीक है। तो अब क्या करते हैं हम, मैं यूनिट देता हूँ, तो यहाँ पे मेरे को नाम देना है वेरिएबल का, तो मैं इसे बैल शॉर्ट में नाम देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसे भी पब्लिक दे दूँगा और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं mapping को देखो कैसे एक्सेस करते हैं हम। जो बैलेंसेस रहेगा ना, बैलेंसेस इसका फिर हमें क्या देना पड़ेगा, एड्रेस। यहाँ पे हमें ब्रैकेट्स देने हैं, उसके बाद हमें एड्रेस देना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे M S G dot sender pass कर देता हूँ। अब ऐसे ही आप वैल्यू गेट भी करा सकते हो balances M S G dot sender करके, तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। लेकिन हम यहाँ पे सेट करा रहे हैं, तो सेट कराने के लिए क्या करना है, मैंने इक्वल टू करके जो मेरा बैल, जो कि बेसिकली मैं यहाँ पे एज अ पैरामीटर ले रहा हूँ, यूज़र से ले रहा हूँ, वो मैं पास कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने आपको बता दिया, अगर आपको खाली वैल्यू गेट करनी है उसकी, आपको सेम सिंटेक्स लिखना है बैलेंसेस। यहाँ पे मैं जूम करके आपको बताता हूँ, बैलेंसेस आपको लिखना है जो कि आपका नाम होगा mapping का, और उसके बाद ब्रैकेट्स देके उसके अंदर जो भी होगा, मैंने एड्रेस टाइप दिया है तो मैं यहाँ पे एड्रेस पास कर दूंगा। और M S G dot sender मैंने आपको बताया था, बेसिकली जो फंक्शन कॉल करेगा उसका एड्रेस वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो mapping आप समझ गए होंगे जितना मैंने समझाया। अब मैं इसे आपको डिप्लॉय करके दिखाता हूँ।
तो अगर आपको समझ नहीं आया यार, खुद से कोड करके देखो, डिप्लॉय करके देखो, तब बेटर समझ आएगा। वैसे मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से समझाने की, ठीक है। तो सबसे पहले देखो बैलेंसेस में क्या करते हैं, जो मैं आपको पहले इनिशियल बैलेंस दिखा देता हूँ। मैं इसको कॉपी करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं बैलेंसेस में एड्रेस पेस्ट कर रहा हूँ अपना। बैलेंस देखूँगा मैं, मुझे जीरो दिखा रहा है, ठीक है। यूनिट मैंने पास कर रखा है वैल्यूज़ में, तो बेसिकली अभी उसमें कुछ नहीं है। अगर सेट बैलेंस मैं यहाँ पे करता हूँ, मान लो मैं हंड्रेड करता हूँ, ठीक है, तो मैं सेट बैलेंस में क्लिक करूँगा तो मेरा सक्सेसफुली कॉल हो चुका है। अब मैं वापस अगर बैलेंस में क्लिक करूँ तो देखो मुझे हंड्रेड जो है, हंड्रेड मुझे वैल्यू मिल जा रही है। तो अब यही फंक्शन से आप वैल्यू अपडेट भी कर सकते हो। मान लो मैं अब की बार थाउजेंड देता हूँ, तो मैं एड्रेस चेंज नहीं कर रहा हूँ, मैं उसी एड्रेस से कॉल कर रहा हूँ और फिर मैं बैलेंसेस कॉल करूँगा तो मेरे को थाउजेंड यहाँ पे वैल्यू मिल रही है। ये देखो, अब मैं दूसरी चीज़ बता रहा हूँ। अब मैं आता हूँ दूसरे एड्रेस में, ठीक है, दूसरा एड्रेस अपना सेलेक्ट कर देता हूँ। अब इसमें भी ट्राई करके देख लेते हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं इस एड्रेस को पेस्ट कर दूंगा तो मेरे को बैलेंस जीरो मिल रहा है। अब मैं सेट बैलेंस करूँगा, वापस से अगर मैं बैलेंसेस कॉल करूँगा तो यहाँ पे देखो मुझे थाउजेंड वैल्यू मिल रही है। तो बेसिकली आप जो mapping है उसका काम समझ गए होंगे। तो mapping में खाली एक ही वैल्यू नहीं रहेगी, mapping में कितनी भी, काफ़ी ज़्यादा कितनी भी वैल्यू बेसिकली की वैल्यू पेयर वो होल्ड कर सकता है, कितनी भी, ठीक है। तो यही खासियत है mapping की। तो बेसिकली यूज़ इसीलिए करते हैं कैसे, ताकि हम जो क्वेरी में डालें, जैसे यहाँ पे मैंने एड्रेस डाला है, मुझे बैलेंस मिल गया, ठीक है, डायरेक्टली। और आप एक चीज़ और कर सकते हो, आप mapping के अंदर जैसे की में तो आपने कुछ भी दे दिया, उसके बाद जो हमारी वैल्यू है उसमें भी एक और mapping सेट कर सकते हो इसी के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली वो भी काफ़ी ईजी है, आपको सिंपली यही कीवर्ड पास करना है mapping करके, ठीक है। तो वो तो हो गया यार, आपको बेसिकली बेसिक आइडिया समझ आ गया होगा mapping का, आई होप. और बाद में हम इसमें जब प्रोजेक्ट बनाएंगे या कुछ देखेंगे तो आपको और बेटर समझ आएगा। वैसे खुद से प्रैक्टिस कर लो तो आपको यहीं पे काफ़ी समझ आ जाएगा, ठीक है। तो इतना ही था वीडियो, इस वीडियो में इतना था गाइस, ठीक है। Mapping आई होप आप समझ गए होंगे। Thank you for watching this video guys.